आप में से कितने लोग चाय के साथ आलू भुजिया खाते हैं? मेरे पास ये पार्ले का आलू भुजिया है, आप देख सकते हैं। तो गाइस आज मौसम चेंज हो गया अचानक, काफ़ी बारिश हो रही है बाहर और काफ़ी ठंडा भी है, तभी मैंने फिर से टोपी लगा लिया है, जैकेट भी पहना हुआ है। और इस मौसम में चाय पीने का बहुत ही मज़ा आता है और चाय के साथ अगर आलू भुजिया मिल जाए तो इसकी बात ही कुछ और है। मुझे आलू भुजिया बहुत पसंद है और मुझे लगता है कि आप सबको भी आलू भुजिया बहुत पसंद है। लेकिन गाइस क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश करी है कि इसका इंग्रेडिएंट क्या है, इसका न्यूट्रिशनल फैक्ट्स क्या है? आपने कभी पीछे जो लिखा हुआ रहता है, आप देखिए ऐसा लिखा हुआ रहता है यहाँ पे, ये जगह पे, ये कभी आपने देखा है? अगर नहीं देखा है तो आज से देखना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सिर्फ आगे मत देखिए, क्योंकि आगे जो है वो काफ़ी मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन होता है, पीछे देखना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम चाय पे चर्चा करेंगे कि क्या आलू भुजिया अच्छा है आपके सेहत के लिए, आलू भुजिया क्या आपको खाना चाहिए और अगर नहीं खाना चाहिए तो क्यों नहीं खाना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे चाय के साथ। वेलकम बैक गाइस, मेरा नाम Dr. Anupam Ghose है, मैं एक डायबिटीज कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। आज हम चाय पे चर्चा कर रहे हैं और एक बहुत ही खास टॉपिक लेके आया हूँ। चाय के साथ सबको आलू भुजिया खाना बहुत पसंद है, मुझे भी पसंद है और इसके बारे में आज थोड़ा सा बताएंगे, थोड़ा सा रिव्यू करेंगे। अगर मैं इसका इंग्रेडिएंट देखूं तो सबसे पहला इसका इंग्रेडिएंट जो है वो है रिफाइंड ऑयल, उसके बाद पोटैटो फ्लेक्स, आलू भुजिया है तो ऑब्वियसली पोटैटो जरूर होगा, और भी हजारों तरीके का चीज है इसमें। आप पीछे देखेंगे तो मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, आप खुद खरीद के देख लेना, बहुत सारे चीज है इसमें जो आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है न्यूट्रिशनल फैक्ट्स देखना। अगर आप इसकी न्यूट्रिशनल फैक्ट्स देखेंगे तो आप देख सकते हैं इसमें 100 ग्राम में आपको 600 कैलोरीज मिलेंगे। 100 ग्राम में 600 कैलोरीज, ये मैंने मेजर करके लिया है, ये आप देखिए, ये तो एक कटोरा है, एक कटोरा भरा हुआ है, भरा से थोड़ा सा कम है। बहुत टेस्टी है, बहुत अच्छा खाना। ये 50 ग्राम है गाइस, सिर्फ 50 ग्राम मैंने लिया है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इस 50 ग्राम में कितना कैलोरीज है, अगर आप जान जाएंगे तो आपका होश उड़ जाएगा। इस 50 ग्राम में 300 कैलोरीज है। 300 कैलोरीज तो मैं पूरे जब भर पेट खाता हूं उसमें भी 300 कैलोरीज नहीं होते हैं, और जबकि आपको एक ये कटोरा में आराम से आपको मिल जाएगा। और ये एक कटोरा जो है आप आराम से खा सकते हैं, 50 ग्राम है इसमें और इसमें 300 कैलोरीज है। 300 कैलोरीज यानी कि एक मील से भी ज्यादा आप समझ सकते हैं।
और उसके बाद आप लोग सोचते हैं कि आपको डायबिटीज़ क्यों हुआ या फिर आप आ, मोटे क्यों हो गए हैं, मोटापा क्यों हो गया है, आप तो कुछ ऐसा कुछ बाहर का खाते भी नहीं हैं। तो क्या ऐसा कारण है? कारण गाइज यही है कि आपको पता भी नहीं चलता है कि किस में कितना कैलोरीज है, क्योंकि आपका इसका नॉलेज ही नहीं है। ये 50 ग्राम का जो आलू भुजिया है 300 कैलोरीज आपको देता है। अब मैं समझाता हूं कि ये कैलोरीज आखिर आ कहाँ रहा है। तो अगर इसकी न्यूट्रिशनल फैक्ट्स देखेंगे तो इसमें देखेंगे कि कार्बोहाइड्रेट जो है वो है 46.5 ग्राम और जिसमें कि शुगर जो है 0 ग्राम है। तो इसमें लिख देंगे कि नो शुगर है तो आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। लेकिन कार्बोहाइड्रेट भी उतना ज़्यादा नहीं है, 46 ग्राम ही है। तो कैलोरीज आखिर कहाँ से आ रहा है? तो अगर इसका फैट देखेंगे तो इसमें फैट 42 ग्राम है, 100 ग्राम में 42 ग्राम है और एक फैट में आपको 9 कैलोरीज मिलते हैं, जिसके कारण इतना ज़्यादा इसमें कैलोरीज है। लेकिन गाइस मैं आप लोग को हमेशा ये कहता हूं कि फैट खाना बहुत अच्छा है, लेकिन गाइस फैट भी अच्छा फैट होता है और बुरा फैट होता है। अच्छा फैट आपको कोकोनट ऑयल में मिलेगा, घी में मिलेगा, जो चीज़ है उसमें मिलता है, पनीर में मिलता है। इस तरह के आइटम जब आप खाएंगे तो उसमें से आपको अच्छा फैट मिलेगा। लेकिन इसमें जो भी फैट है, जितना भी फैट है, जानने की कोशिश करते हैं तो ये फैट आखिर आ कहां से रहा है। अगर आप इसका पहला इंग्रेडिएंट देखेंगे तो वो है रिफाइंड ऑयल, और रिफाइंड ऑयल से ही ये सारा फैट जो है आ रहा है। और रिफाइंड ऑयल जो है आपके सेहत के लिए बहुत ही खराब है, बहुत ज्यादा खराब है। तो गाइज प्लीज इस प्रोडक्ट को अवॉइड करिए, ये प्रोडक्ट आपके सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अगर आप अपना डायबिटीज रिवर्स करना चाहते हैं तो प्लीज इसको अवॉइड करना पड़ेगा। मैं ये बहुत ज़्यादा खाता था, रोज़ खाता था, और जब मुझे मालूम चला कि इसके वजह से मुझे डायबिटीज़ हुआ है तो मैंने इसको कंप्लीटली बंद कर दिया था। अब मैं खा रहा हूँ, लेकिन बहुत ही कॉन्शियसली खाता हूँ, बहुत मेजर करके खाता हूँ। और इतना जो मैं खा रहा हूँ अभी, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने लिया है, इतना मैं बिल्कुल भी नहीं खाऊंगा। मैं 20-25 ग्राम से ज़्यादा एक बार में नहीं खाता हूँ। लेकिन प्रॉब्लम क्या है इसके साथ कि ये आप 20-25 ग्राम खा के रह नहीं सकते। ये इतना टेस्टी है, मन करेगा कि पूरा ही खा जाए। तो आखिर ऐसा क्या खास बात है इसमें, कितना टेस्टी क्यों लगता है? तो उसके लिए भी आपको इंग्रेडिएंट देखना पड़ेगा। आप इसके पीछे इंग्रेडिएंट देखेंगे तो आप इसमें देख सकते हैं, इसमें बहुत सारे एडेड फ्लेवर्स हैं जिसके वजह से ये काफ़ी टेस्टी हो जाता है। और साथ ही साथ इसमें माल्टोडेक्सट्रिन है। माल्टोडेक्सट्रिन एक तरह का कार्बोहाइड्रेट ही है, शुगर नहीं है लेकिन एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है और इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत हाई होता है। और अगर आप लोग इसको लेंगे तो आपका इंसुलिन स्पाइक होगा और इंसुलिन स्पाइक होगा, फिर ड्रॉप होगा, स्पाइक होगा, ड्रॉप होगा और इस तरह से चलता रहता है, जिसकी वजह से आपको डायबिटीज होती है। और अगर आपको डायबिटीज है और इसको खाते रहेंगे तो आपका डायबिटीज कभी भी रिवर्स नहीं हो सकता है। तो अगर आप अपना डायबिटीज रिवर्स करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस तरह के चीज जितने भी है, ये तो मेरे पास पार्ले का है, आपके पास हो सकता है किसी और कंपनी का हो, हल्दीराम का हो या लोकल हो या कुछ और कंपनी का हो, किसी भी कंपनी का हो, इंग्रेडिएंट और न्यूट्रिशनल फैक्ट्स इनके सारे सेम ही रहते हैं। तो जब तक आप इन सारे चीज को बंद नहीं करेंगे तब तक आप अपना डायबिटीज रिवर्स नहीं कर सकते। बहुत ही मुश्किल है, डिफिकल्ट है, इनफैक्ट नामुमकिन है। तो अगर आप अपना डायबिटीज रिवर्स करना चाहते हैं, एक बार फिर से दोहरा रहा हूं, ये सारे आलू भुजिया और जितने भी इस तरह के प्रोडक्ट्स हैं आपको बंद करना पड़ेगा। जब तक आप बंद नहीं करेंगे तब तक आप डायबिटीज रिवर्स नहीं कर सकते। अब बारी आती है कि जो लोग हेल्दी है क्या वो खा सकते हैं? बिल्कुल खा सकते हैं, लेकिन अगर आप ये रोजाना खाएंगे और 50 ग्राम तक खाएंगे, इसमें 300 कैलोरीज है, फिर बता रहा हूं 300 कैलोरीज। अगर आप ये रोजाना खाएंगे तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे करके आपका वेट बढ़ रहा है और वेट बढ़ेगा तो फिर आपको आने वाले समय में डायबिटीज भी हो सकता है। तो जिनको डायबिटीज नहीं है उनको भी इसका परहेज करना चाहिए। अगर परहेज नहीं कर सकते तो प्लीज लिमिट में खाइए, क्योंकि लिमिट में खाना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि इस ये बहुत ही टेस्टी है। एक बार खाना शुरू करते हैं तो वाह मजा आ गया, मन करता है कि खाते जाए, मैं भी नहीं रोक पाता हूं अपने आप को। तो इससे अच्छा है कि आप इसको खाए ना। तो गाइज इस वीडियो को जरूर शेयर करिए, क्योंकि जब तक आप वीडियो शेयर नहीं करेंगे तब तक लोग यही गलती करते रहेंगे और लोगों को डायबिटीज होता रहेगा, ओबिसिटी होता रहेगा और उनको समझ में नहीं आएगा कि वो गलती कहाँ कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी डॉक्टर, कोई भी डाइटिशियन आपको ये नहीं बताता है कि आपको क्या करना है। ज़्यादातर लोग आपको कहेंगे कि 1800 कैलोरीज खाना है, लेकिन आपको समझ में नहीं आता कि 1800 कैलोरीज कैसे खाना है। इस एक कटोरा में ही आप 300 कैलोरीज आपने ले लिया है तो बाकी खाना क्या खाएंगे। तो गाइज इसलिए मैं आप लोग को ये रिकमेंड करूंगा, ये सब बंद करके जो नेचुरल चीज़ है, सब्जी है, फ्रूट्स है, उस पर कंसंट्रेट करिए। और सब्जी ज़्यादा जब आप खाएंगे तब आप अपना डायबिटीज़ भी रिवर्स कर सकते हैं, अपना शुगर भी कंट्रोल कर सकते हैं और सारे जितने भी मेडिसिन ले रहे हैं वो सारे चीज़ आप बंद कर सकते हैं। तो गाइज अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर दे देना और अगर चैनल में पहली बार आया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल बटन को भी ज़रूर दबा देना, क्योंकि इस तरह के वीडियोस मैं लाता रहता हूं और जब भी आप बेल बटन दबाएंगे तो आप मेरा कोई भी वीडियोस मिस नहीं करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।